Tata Motors के अंदर मेरे कहने पे आपने 135 पे एंट्री लेके मेरा स्ट्रैटेजी जो मैं फाइव रुपीज़ के हिसाब से स्ट्रैटेजी बनाता हूँ, अपने हर वीडियो में बनाता हूँ, हर वीडियो में अलग अलग लेवल का अलग अलग स्ट्रैटेजी बनाता हूँ और Tata Motors का भी स्ट्रैटेजी बना के दे दिया था। इसका ओवरऑल एवरेज ही दोस्तों आप सभी का 130 के पास बना है। ऑलरेडी आप सभी Tata Motors में प्रॉफिट में ही है। अगर आप जो एंट्री लिए हैं मेरे कहने पे 135 और 130 लेवल जब पिछली बार वीडियो अपलोड करा था 125 लेवल के बाद फ्रेश एंट्री दे दिया था। आज मैं आप सभी को जो भी फ्रेश एंट्री कर रहे हैं एग्जिट भी बताने वाला हूं और जो पहले भी एंट्री करके मेरे कहने पे मेरे लेवल्स के हिसाब से एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करके अभी भी Tata Motors के ऊपर डबल प्रॉफिट में ही है दोस्तों, किधर एग्जिट करे वो भी आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूं। और फिर से Tata Motors के अंदर कब एंट्री करना है, क्या इसके अंदर रिवर्सल आएगा, रिवर्सल आएगा तो स्ट्रैटेजी क्या मेंटेन करेंगे, हर चीज मैं Tata Motors के आज बताने वाला हूं। Tata Motors में कैसे करें आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूं दोस्तों। आज जो भी टारगेट्स बताने वाला हूं, आप ये फिफ्थ अक्टूबर से लेके नाइन्थ अक्टूबर तक आप मार्केट में ट्रेड करते हुए चल सकते हैं, जो मैं आज के लेवल्स बता के स्ट्रैटेजी बताने वाला हूं। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आप लोगों के सामने स्टॉक लेके आ गया हूं Tata Motors लिमिटेड। अगर आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। आप सभी को मैं दोस्तों इसके अंदर, इस स्टॉक के अंदर आपको 140 लेवल के पास एग्जिट कराने के बाद फिर से वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था। इसके अंदर आप लोगों को एक ही बात कह रहा था कि दोस्तों जो भी अप ट्रेंड में Tata Motors में रिकवरी देखने को मिली, आप सभी को फिर से रिवर्सल में रिकवरी इस बार देखने को मिलेगी। अगर आप एंट्री करना चाहते हैं तो जब मैंने 140 लेवल एग्जिट कराने के बाद एक ही बात कहा था, पिछले वीडियो में ही यही बात कहा था कि 140 एग्जिट कराने के बाद अगर आप एंट्री लेना चाहते हैं तो 135 के पास Tata Motors में एंट्री लेके चल सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं 130 में भी एंट्री करें, 130 पे भी आप एंट्री करके चल सकते हैं। आपका एग्जिट होगा, आप 130, 135 पे एंट्री कर रहे हैं तो 140 लेवल आपका एग्जिट होगा। ये बात आप लोगों को मैंने क्लियर कर दी थी। उसके बाद देख सकते हैं स्टॉक में रिवर्सल, जो मैंने फाइव रुपीज़ का एवरेज स्ट्रैटेजी बना के आप लोगों को दे दिया था कि अगर आप 135 पे बाई ले रहे हैं तो 130 पे बाई लीजिए, क्योंकि छोटे लेवल का स्टॉक है, ज़्यादा भी नीचे नहीं गिरेगा। और 125 ऐसा 120 लेवल के पास तक आप इसमें एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करके चल सकते हैं। पर देखिए 120 लेवल इसमें देखने को नहीं मिले, हमारे 135 से लेके 125 तक एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन हो रही है।
और हमारा 130 पे ओवरऑल एवरेज बना है। और अगर ये भी बता दिया था कि अगर हम लोग 135 पे ले रहे हैं, रिवर्सल जा रही है, तो फिर से हमें 135 पे ही डबल से ट्रिपल प्रॉफिट होगा एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करेंगे तो। देखिए 135 भी स्टॉक गया था। अगर आप प्रॉफिट बुकिंग करें मेरे कहने पे तो देखिए आपको डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में आपने एग्जिट कर दिया है दोस्तों। जो एंट्री आप लिए हैं वही एंट्री पे आप सभी को मैंने डबल से ट्रिपल प्रॉफिट दिया है। अगर अभी भी आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो दोस्तों फ्रेश एंट्री Tata Motors में अभी भी रेडी है, अभी भी एंट्री लेके चलिए 140 लेवल पे एग्जिट करने के लिए। अगर यहाँ से भी रिवर्सल होगा, क्योंकि ये ऑलरेडी बॉटम ट्रेंड लाइन पे है दोस्तों, अप ट्रेंड लाइन टच करने की कोशिश करा तो 140 लेवल्स आपको पक्का इसमें देखने को मिलेंगी। अगर यहाँ से भी रिवर्सल भी हो गया ना दोस्तों, 128 125 फाइनल लेवल आपको देखने को मिलेंगे। हमें फिर से फाइव रुपीज़ का स्ट्रैटेजी ही मेंटेन करके Tata Motors के अंदर डबल से ट्रिपल प्रॉफिट कमाना ही है दोस्तों। हम लोग हर बार के जैसा इस बार भी डबल से ट्रिपल प्रॉफिट कमाने वाले ही हैं। इतना पॉजिटिव थिंकिंग और पॉजिटिव माइंडसेट लेके चलिए स्टॉक मार्केट के अंदर, आपको हर बार प्रॉफिट ही होगा दोस्तों। ये बात मैं आप लोगों को पहले से भी बना बताते आता हूं जब से मेरा यूट्यूब चैनल बना है, और आगे चल के भी बताते रहूंगा, आगे चल के भी आप सभी को प्रॉफिट बुकिंग देता ही रहूंगा। और एक बात आपको हिंट भी दे दी थी मैंने, जो भी इसके अंदर ऐसा गैप डाउन में ओपन हुआ है ये हंड्रेड परसेंट इसे रिकवरी करेगा। आप देख सकते हैं इसने तीसरे दिन रिकवरी ले लिया है। और जो इसके अंदर आप देख सकते हैं गैप अप में ओपनिंग हुआ था, इधर भी उसमें रिकवरी ले चुका है। और ये जो गैप अप में इधर भी ओपनिंग हुआ है, इधर भी रिकवरी ले चुका है दोस्तों। और आगे चल के भी ये वैसे ही ट्रेड करेगा जैसे हर स्टॉक ट्रेड करता है। आपको इसमें 140 लेवल फिर से देखने को मिलेंगे। अगर स्टॉक रिवर्स चले गया फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए। पिछली बार के जैसा इस बार भी हम लोग Tata Motors के अंदर डबल से ट्रिपल प्रॉफिट कमाने वाले हैं दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए, और बन जाइए दोस्तों हाइपर ट्रेड फैमिली के मेंबर। और एक बात, आपको मेरे telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फर्स्ट अक्टूबर 2020 थर्सडे के दिन Tata Motors का क्लोजिंग प्राइस था दोस्तों 133.85 पैसा। ये जो मैं टारगेट बता रहा हूँ, टारगेट फिफ्थ अक्टूबर 2020 मंडे के लिए बता रहा हूँ। मंडे के दिन मेरे बाइंग के लेवल्स आपको देखने को मिले, सेलिंग के लेवल्स भी आपको मार्केट में देखने को मिले। आप बेफिक्र होकर मार्केट में मेरे लेवल्स पे ट्रेड करते हुए टारगेट्स एंड स्टॉप लॉस लगा के चलिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट्स हिट हो रहे हैं तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा। अगर आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो दोस्तों आप यूट्यूब चैनल तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए और एक बात, अगर आप पहली बार वीडियो देखते हुए टारगेट्स पे कंफ्यूज हो रहे हैं कि मार्केट में कैसे ट्रेड करें, तो देखिए आप पेपर ट्रेडिंग भी कर सकते हैं, पेपर वर्क भी कर सकते हैं, दो भी एक ही है दोस्तों, पेपर ट्रेडिंग पेपर वर्क। अगर आपको टारगेट समझ में नहीं आ रहे हैं कैसा ट्रेड करें, देखिए लेवल्स पे एंट्री होने के बाद 50% क्वांटिटी, 50% क्वांटिटी या 75% 25% या पूरा टारगेट पे पहले ही 100% टारगेट पे आप आपका पूरा क्वांटिटी लगा के चल सकते हैं दोस्तों।